Hi Moms and Dads, Welcome to my channel मेरा नाम है निकिता और आज मैं आपके साथ बात करने वाली हूँ कि प्रेगनेंसी के दौरान हमें किस तरह से सोना चाहिए हमारे बेबी की ग्रोथ और डवलपमेंट इस बार पे बहुत निर्भर करती है कि हम किस पोजिशन में सो रहे हैं इसलिए हमारा ये जानना बहुत इंपोटन है कि हमारे सोने की कौन सी पोजिशन सेफ है और कौन सी स्लिपिंग पोजिशन हमें बिल्कुल अवाइड करने चाहिए तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर मेरी वीडियो आपको यूसफुल लगे पसंद आये तो प्लीज इसे लाइक जरूर कीजेगा और सब भी के साथ शेयर जरूर कीजेगा और मेरे शानल को सबस्क्राइब जरूर कीजेगा ताकि हम मिलकर इस छोटी सी इंडियन मम्स की फामिली को बढ़ा कर सकें और अब आप मुझे सोशल मीडिया पे भी फॉलो कर सकते हैं मेरे Facebook और Instagram का लिंक मैंने नीचे description box में दिया हुआ है तो चलिए बिना किसी देरी के जल्दी से वीडियो को start करते हैं तो पहले हम बात करते हैं उन sleeping positions के बार में जो कि हमें बिल्कुल avoid करनी चाहिए जो हमारे baby के लिए बिल्कुल भी safe नहीं है तो पहली sleeping position है पीट के बल सोना यानि कि अपनी back के बल सोना प्रेगनेंसी के 1st trimester में आप किसी भी position में सो सकते हैं back पे, page पे, sides में कोई भी position में आप easily सो सकते हैं सारी positions आपके लिए safe हैं बढ़ 2nd और 3rd trimester में आपको पीट के बल सोना बिल्कुल avoid करना चाहिए इंटेस्टाइन पर पढ़ता है और blood vessels पर पढ़ता है जिसकी वज़े से हमें back egg जैसी problem होती है और हमारा digestion system भी slow हो जाता है साथी साथ जो blood vessels हमारे baby तक blood supply करती हैं उस तक खाना पहुचाती हैं उस पर pressure पढ़ता है यानि कि अपने स्टमक के बल सोना अब first trimester में आप स्टमक के बल सो सकते हैं कोई problem नहीं है लेकिन second और third trimester में क्यूंकि आपका जो cute सा baby bump है वो दीरे दीरे बढ़ रहा होता है और अगर हम अपने पेट के बल सोएंगे तो हमारी body का सारा pressure हमारे पेट पे आएगा जिसकी वज़े से उसकी growth में problem आएगी इसलिए जिन लेडिस को पेट के बल सोने की आदत होती है वो first trimester में ही अपनी इस आदत को change करने की कोशिश कीज़े ताकि उन्हें second और third trimester में ज़्यादा problem ना हो तो ये बात हो गई उन positions की जो हमें avoid करने चाहिए अब हम बात करते हैं उन sleeping positions की जो हमारे बिल्कुल safe है और हमारे baby की growth and development के लिए भी बहुत अच्छी है तो पहली sleeping position है half sitting position यानि की जो आप उपर picture में देख रहे हैं उस तरह से सोने की position इस position में आप अपनी कमर के पीछे कुछ पिलोस का support लेते हैं और फिर लेटते हैं जिसकी वज़़से आपकी back को support मिलता है और अगर आपको backache, heartburn या फिर सांस लेने में दिक्कत जैसी problem आ रही है तो आप इस position में सो सकते हैं इससे आपको उन problems में काफी relief मिलेगा और इस position में आप तीनों ट्रैमेस्टर में इजली सो सकते हैं अब बात करते हैं next sleeping position के बारे में जो कि है अपने side में होके सोना यानि की sleep on side pregnancy के second और third trimester में आप किसी भी side में होके सो सकते हैं left side या right side जो भी आपकी मरजी हो लेकिन अगर मैं best position की बात करूँ तो Auckland, New Zealand में एक छोटी सी research हुई थी जिसके according जो ladies left side में सोती हैं उनके baby की growth and development बहुत अच्छे से होती है क्योंकि left side में सोने की वज़े से आपका blood circulation बहुत अच्छे से होता है और आपके baby तक oxygen supply भी बहुत अच्छे से पहुंचती है साथी साथ placenta के through nutrients बहुत इसले आपके baby तक पहुंचते हैं left side में सोने की वज़े से जो आपकी kidney है वो बहुत अच्छे से work करती है जिसकी वज़े से जिन ladies को swelling की problem हाती है feet swelling या hand swelling उन्हें भी इस position में सोने से काफी relief मिलता है तो अगर आप left side में सोते हैं तो आपके baby और आपके लिए बहुत ही अच्छा होता है बहुत ही healthy होता है आप right side में भी होके सो सकते हैं लेकिन कोशिश कीज़े कि जादा तर आप left side में सोएं तो I hope आपको मेरी वीडियो useful लगी हो मेरी वीडियो को देखने के लिए thank you thank you so much bye bye